haridwar, जहां लगता है दुनिया का सबसे बड़ा मेला, जहां होती है आस्था की सबसे बड़ी पूजा। ये है haridwar mahakumbh. haridwar mahakumbh धीरे धीरे नजदीक आ रहा है। दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक मेले में करोड़ों श्रद्धालु पवित्र गंगा में आस्था की डुबकी लगाने haridwar पहुंचते हैं। लेकिन कोरोना वायरस की वजह से परिस्थितियां बदली बदली नजर आ रही हैं। mahakumbh के मद्देनजर तमाम कार्य ऐसे हैं जो लगभग पूरे हो चुके हैं। वहीं कुछ बड़े निर्माण कार्य अब भी जारी हैं, जिन्हें इकतीस जनवरी से पहले पूरा कर लिया जाएगा। आमतौर पर हर बारह साल में haridwar में आयोजित होने वाला mahakumbh इस बार मात्र ग्यारह साल बाद ही आयोजित हो रहा है। haridwar में आयोजित होने वाला mahakumbh मेला करीब चार महीने का होता है, लेकिन इस बार वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के चलते ये मात्र दो महीने में ही सिमट गया है। उत्तराखंड सरकार कुंभ मेला और हर की पैड़ी पर होने वाली गंगा आरती को प्रसारित करने के लिए शहर भर में एल ई डी लगा रही है। इसके माध्यम से हर की पैड़ी तक न पहुंच पाने वाले श्रद्धालु अपने आसपास लगे एल ई डी के माध्यम से आरती देख पाएंगे। इसके साथ ही इस एल ई डी पर कुंभ मेला क्षेत्र की गतिविधियों को भी प्रसारित किया जाएगा। राज्य सरकार haridwar को पूरी तरह से चमकाने पर जुटी हुई है। जहां एक ओर स्वच्छता पर फोकस किया जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर haridwar क्षेत्र के तमाम बड़ी बिल्डिंग्स को केसरिया रंग में रंगा जा रहा है। haridwar mahakumbh के लिए सभी विभागों ने अपनी कमर कस ली है। उत्तराखंड परिवहन निगम पहले दिन से पाँच सौ बसें रिजर्व रखेगी। मुख्य स्नान के दिन बसों का प्रयोग श्रद्धालुओं को उनके शहरों तक पहुंचाने में किया जाएगा। इस mahakumbh में छह मुख्य स्नान होने हैं। ऐसे में इन छह मुख्य स्नान से एक एक दिन पहले करीब पाँच सौ बसों को रिजर्व रखा जाएगा। कोरोना वायरस की दस्तक से पहले mahakumbh की तैयारियों के लिए करीब चार हजार करोड़ रुपए खर्च करने का रोडमैप तैयार किया गया था, लेकिन वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के दस्तक के बाद स्थितियां स्पष्ट न होने के चलते मेला क्षेत्र में व्यवस्थाओं में आने वाला खर्च आठ सौ करोड़ रुपए तक सिमट गया है।
उत्तराखंड सरकार ने mahakumbh से जुड़े सभी कार्यों को इकतीस जनवरी तक पूरा करने का लक्ष्य रखा है। mahakumbh मेले के तहत विभिन्न विभागों के स्तर पर चार सौ तिहत्तर करोड़ की लागत के एक सौ चौबीस निर्माण कार्य कराए जा रहे हैं, जिन्हें इकतीस जनवरी तक पूरा कर लिया जाएगा। आगामी mahakumbh की व्यवस्था को देखते हुए सरकार haridwar क्षेत्र में नौ नए घाटों और आठ पुलों और सड़कों का निर्माण कर रही है। इनमें से हर की पैड़ी में तीन अस्थायी घाट बन रहे हैं, जो लगभग बनकर तैयार हो गए हैं। इनके अतिरिक्त छह अन्य घाटों का निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। mahakumbh मेला की सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए उत्तराखंड पुलिस मुस्तैद है। कुंभ मेला क्षेत्र की सुरक्षा के लिए छह जोन, चौबीस सेक्टर, इक्कीस थानों, नौ पुलिस लाइन, तेईस पुलिस चौकी, पच्चीस चेक पोस्ट के साथ ही आवश्यकतानुसार राज्य और केंद्रीय पुलिस बलों की तैनाती की जा रही है। पूरा मेला क्षेत्र सी सी टी वी कैमरों की निगाह में रहेगा। mahakumbh के दौरान श्रद्धालुओं को किसी तरह की कोई दिक्कत न हो, इसके लिए रेलवे रेल सेवा कुंभ ऐप तैयार कर रहा है। इस ऐप के जरिए तीर्थयात्रियों को ट्रेनों के आगमन प्रस्थान के साथ ही आरक्षण और अनारक्षित सीटों के बारे में भी जानकारी मिल सकेगी। ऐप के जरिए तीर्थयात्रियों को haridwar के आसपास के पर्यटन स्थलों के साथ ही haridwar स्थित तमाम होटलों, धर्मशालाओं और आश्रमों के बारे में भी विस्तार से जानकारी मिलेगी। haridwar mahakumbh पर बोलते हुए उत्तराखंड सरकार के प्रवक्ता मदन कौशिक ने कहा कि mahakumbh का नोटिफिकेशन पंद्रह फरवरी के बाद जारी किया जाएगा। तब तक mahakumbh मेले से जुड़ी सभी व्यवस्थाओं को पूरा कर लिया जाएगा।
कुंभ का नोटिफिकेशन हम फरवरी में करेंगे। कुंभ का नोटिफिकेशन हम फरवरी पंद्रह के बाद होगा, तो मैं समझता हूं कि तब तक हमारी तैयारी पूरी है और जो काम बचे हुए उनको भी जनवरी लास्ट तक का समय दिया गया है।
इन सब के बीच haridwar mahakumbh भी विवादों से बचता नजर नहीं आ रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने कहा है कि राज्य सरकार ने mahakumbh मेले से जुड़े कार्यों को पूरा करने की तिथि को बढ़ा दिया है, क्योंकि उत्तराखंड सरकार mahakumbh कराना ही नहीं चाहती। अगर सरकार कुंभ को लेकर गंभीर होती तो सारे कार्य एक महीना पहले ही पूर्ण हो जाने चाहिए थे।
राज्य सरकार ने अब कुंभ कार्यों को पूरा करने की तिथि बढ़ा दी है। कहा है कि जनवरी के आखिर तक। जब काम होते तब तो तिथि बढ़ाने का कोई फायदा भी था। काम तो बताओ क्या है जिनको जिनको करने में इतनी देर लगा दिया आपने। आप कुंभ करना नहीं चाहते थे, ये काम एक महीने पहले पूरे हो जाने चाहिए थे और ताकि कुंभ के समय तक शहर चाक चौबंद नजर आता। लेकिन आप तो पहले ही मान करके चले थे कि कुंभ को खाली सिंबॉलिक तरीके से करना है और इसीलिए आप कोरोना शरणम गच्छामि हो गए और कोरोना का बहाना लेकर और हमारे परम आदरणीय परम सम्मानित अखाड़ों संत महात्माओं का से परामर्श का बहाना लेकर आपने ये जो कुंभ के साथ अन्याय किया है, महा हमारे महात्मा पुरुष भी, हमारे अखाड़े भी आपको माफ नहीं करेंगे।
haridwar में कुंभ का आयोजन तभी होता है जब मेष राशि में सूर्य और कुंभ राशि में बृहस्पति का आगमन होता है। लेकिन इस बार कोरोना वायरस ने धार्मिक आयोजनों के रंग को फीका कर दिया है। ऐसे में सरकार अपनी कोशिशों से haridwar mahakumbh को भव्य बनाने में जुटी हुई है। देहरादून से ईटीवी भारत के लिए रोहित सोनी की रिपोर्ट।